The cinema show, जहां आपको मिलती हैं फिल्मी दुनिया से जुड़ी कुछ जरूरी खबरें। मैं हूं दिव्यांशी और आप देख रहे हैं इस हफ्ते का आखिरी Cinema Show. पहली खबर हॉलीवुड की है। सालों से चली आ रही James Bond फ्रेंचाइजी की नई film No Time to Die की रिलीज डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। पहले इसे अप्रैल महीने में रिलीज होना था, मगर कोरोना महामारी के चलते इसकी रिलीज डेट अब बढ़ाकर अक्टूबर कर दी गई है। मेकर्स ने ट्वीट करके बताया कि No Time to Die अब 8 अक्टूबर 2021 को रिलीज की जाएगी। दुनिया की सबसे लंबी फिल्म सीरीज में James Bond के कैरेक्टर को लीड में रखते हुए अट्ठावन सालों में अभी तक कुल 24 फिल्में बनाई जा चुकी हैं। सुपरस्टार डेनियल क्रेग इस मूवी में लगातार पांचवी बार James Bond का कैरेक्टर प्ले करने जा रहे हैं। फिल्म में रामी मलिक नेगेटिव रोल में दिखाई देंगे, वहीं एक्ट्रेस लाशना लिंच भी नजर आएंगी। कल Sushant Singh Rajput की 35वीं बर्थ एनिवर्सरी थी। लोगों ने उनके लिए खूब सारे इमोशनल पोस्ट किए। अब खबर है कि साउथ दिल्ली के एंड्रयूगंज से लेकर इंदिरा कैंप तक जाने वाली रोड का नाम सुशांत सिंह के नाम पर रखा जाएगा। एसडीएमसी के काउंसलर अभिषेक दत्त ने नगर निगम को इस बात का प्रस्ताव दिया था, जिसे एसडीएमसी ने मान लिया है। अभिषेक दत्त ने कमेटी को यह भी बताया कि बिहार के कई लोग रोड नंबर 8 पर रहते हैं, ऐसे में इस रोड का नाम Sushant Singh Rajput मार्ग कर देना चाहिए। सुशांत सिंह ने 14 जून को अपने मुंबई वाले घर में आत्महत्या कर ली थी। कुछ दिनों पहले Ranbir Kapoor की फिल्म Animal की अनाउंसमेंट हुई थी, जिसमें उनके साथ अनिल कपूर और Parineeti Chopra भी नजर आने वाले हैं। पता चला है कि मूवी में Parineeti Chopra Ranbir Kapoor की वाइफ का रोल प्ले करेंगी, वहीं अनिल कपूर उनके पिता के किरदार में दिखाई देंगे। संदीप रेड्डी वांगा के डायरेक्शन में बनने जा रही इस मूवी की कहानी गैंगस्टर ड्रामा होगी। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी दावा किया जा रहा है कि रणबीर, परिणीति और अनिल के अलावा इसमें बॉबी देओल को भी कास्ट किया जा सकता है, मगर इस बात की अभी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। बीते दिनों BMC ने अवैध निर्माण के मामले में Sonu Sood के खिलाफ पुलिस से शिकायत की थी, जिसके बाद सोनू Bombay High Court पहुंचे, मगर कोर्ट से उन्हें कोई भी राहत नहीं मिली है। सोनू की याचिका खारिज करते हुए जस्टिस पृथ्वीराज चौहान ने कहा कि यह मामला पूरी तरह से BMC के पाले में है। पूरा मसला सोनू की जुहू स्थित बिल्डिंग शक्ति सागर से जुड़ा है, जिस पर BMC ने आरोप लगाया था कि एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग है जिसे सोनू अवैध निर्माण के तहत होटल में कन्वर्ट कर रहे हैं। इसी महीने BMC ने सोनू के खिलाफ जुहू पुलिस स्टेशन में शिकायत भी दर्ज करवाई थी। मांग की थी कि सोनू के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो, मगर पुलिस ने अब तक कोई एफआईआर दर्ज नहीं की है। Vidya Balan की अपकमिंग फिल्म Sherni के एक क्रू मेंबर ने एक्टर Vijay Raaz पर छेड़छाड़ का आरोप लगाया था, जिसके बाद Vijay Raaz को गिरफ्तार करने की खबरें भी सामने आई थी। उस समय फिल्म की शूटिंग बालाघाट में चल रही थी। अब खबर है कि Vijay Raaz एक बार फिर से फिल्म की शूटिंग शुरू कर सकते हैं। स्पॉट बॉय की रिपोर्ट के मुताबिक अमित मासूरकर की इस मूवी में पहले प्रोड्यूसर्स ने Vijay Raaz को रिप्लेस करने के बारे में सोचा था, मगर उन्हें विजय के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं मिल रहा। विजय इस रोल के लिए एकदम फिट हैं। वहीं अभी तक विजय के ऊपर लगे आरोप सिद्ध नहीं हुए हैं।
21 जनवरी को Katrina Kaif की बहन Isabelle Kaif की फिल्म Suswagatam Khushaamadeed का फर्स्ट लुक रिवील किया गया, जिसमें इजाबेल के साथ पुलकित सम्राट भी दिखाई दे रहे हैं। उनके इसी लुक को शेयर करते हुए Salman Khan ने भी इजाबेल की तारीफ की है। अपने इंस्टाग्राम पर इस फोटो को शेयर करते हुए Salman Khan ने लिखा, अरे वाह पुलकू और ईसा, आप दोनों Suswagatam Khushaamadeed मूवी में एक साथ बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत बधाई और ऑल द बेस्ट, भगवान का आशीर्वाद बना रहे। Salman Khan की इस पोस्ट पर इजाबेल ने कमेंट करते हुए उन्हें थैंक यू भी बोला है। इजाबेल ने अपने इस लुक को शेयर करते हुए इंस्टा पर लिखा, नमस्ते, आदाब, अब होगी जल्दी आपसे मुलाकात। Suswagatam Khushaamadeed का पहला लुक आपके साथ शेयर करके बहुत उत्साहित हूं। धीरज कुमार के डायरेक्शन में बन रही इस फिल्म की कहानी एक रोमांटिक ड्रामा बताई जा रही है, जिसमें पुलकित सम्राट दिल्ली के लड़के अमन की भूमिका में होंगे और इजाबेल आगरा शहर में रहने वाली नूर की भूमिका में नजर आएंगी। इजाबेल इससे पहले म्यूजिक वीडियो माशाअल्लाह में भी नजर आ चुकी हैं। इस म्यूजिक वीडियो के लिए भी Salman Khan ने उनको बधाई दी थी। इजाबेल साल 2014 में आई डॉक्टर कैबी फिल्म में छोटी सी भूमिका निभा चुकी हैं। अगली खबर टेलीविजन की है, जिसके फेमस शो Jamai Raja के दूसरे सीजन यानी जमाई 2 को जल्द ही टेलीकास्ट किया जाना है। खबर है कि इस शो के लिए एक्टर Ravi Dubey को मोटी रकम दी जा रही है। एनडीटीवी की रिपोर्ट के मुताबिक इस शो के लिए Ravi Dubey को फीस के तौर पर 2.5 करोड़ रुपए ऑफर किए गए थे। वैसे इस बात की कोई ऑफिशियल जानकारी अभी तक नहीं मिली है। Jamai Raja का पहला सीजन साल 2019 में आया था, जिसे लोगों ने खूब पसंद किया था। दूसरे सीजन में Ravi Dubey के साथ एक्ट्रेस Nia Sharma भी नजर आने वाली हैं। मैरी कॉम बनाने वाले Omung Kumar जल्द ही 109 साल के Fauja Singh की बायोपिक भी बनाने वाले हैं, जिसका नाम होगा फौजा। Fauja Singh को सिख सुपरमैन के नाम से भी जाना जाता है, जिन्होंने मैराथन रनर के तौर पर कई रिकॉर्ड भी तोड़े हैं। Omung Kumar ने खुद इस बात की जानकारी दी। फौजा फिल्म खुशवंत सिंह की बुक टर्बन टॉर्नेडो पर आधारित होगी। फिल्म में किसे कास्ट किया जाएगा, ये फ्लोर पर कब आएगी, इसकी कोई जानकारी अभी तक नहीं मिली है। बीते दिनों टी सीरीज ने अपनी अगली फिल्म थैंक गॉड की अनाउंसमेंट की थी, जिसकी शूटिंग शुरू हो चुकी है। फिल्म में Ajay Devgn, रकुल प्रीत सिंह और सिद्धार्थ मल्होत्रा को कास्ट किया गया है। सिद्धार्थ ने फिल्म के सेट से तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, इस नई यात्रा के लिए उत्साहित हूं, इसके लिए थैंक गॉड। इंद्र कुमार के डायरेक्शन में बन रही इस फिल्म की कहानी क्या होगी, अभी इसके बारे में कह पाना थोड़ा मुश्किल है। वहीं अजय और रकुल जल्द ही मेडे फिल्म में साथ नजर आएंगे, जिसमें अमिताभ बच्चन का भी अहम रोल होगा। प्रियंका चोपड़ा और राजकुमार राव की film The White Tiger Netflix पर रिलीज हो चुकी है। वहीं इस फिल्म को दिल्ली High Court की तरफ से राहत मिल गई है। दरअसल हॉलीवुड के प्रोड्यूसर जॉन हार्ट जूनियर ने फिल्म के खिलाफ एक याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने इसकी रिलीज पर रोक लगाने के लिए कहा था। प्रोड्यूसर ने फिल्म पर कॉपीराइट का उल्लंघन करने का आरोप लगाया था, लेकिन फिल्म की रिलीज के महज कुछ घंटे पहले ही दिल्ली High Court ने हॉलीवुड प्रोड्यूसर की याचिका को खारिज कर दिया।
कोर्ट ने कहा कि इस तरह ऐन वक्त पर मूवी की रिलीज को टालना सही नहीं, फिल्म निर्माताओं से लेकर एक्टर्स तक पर इसका बुरा असर पड़ेगा। मूवी अरविंद अडिगा की नोवेल The White Tiger पर आधारित है, जिसमें प्रियंका चोपड़ा, राजकुमार राव और आदर्श गौरव लीड रोल में हैं। जाते जाते आपको बताते हैं इस हफ्ते रिलीज होने वाली कुछ वेब सीरीज और फिल्मों के बारे में जिन्हें आप इस वीकेंड पर देख सकते हैं। इनमें सबसे पहला नाम है प्रियंका चोपड़ा और राजकुमार राव की फिल्म The White Tiger का, जो नेटफ्लिक्स पर देखी जा सकती है। इसे बनाया है रामिन बहरानी ने। लिस्ट में दूसरा नाम है ऋचा चड्ढा की फिल्म मैडम चीफ मिनिस्टर का, जो बीते कई दिनों से चर्चा में है। मूवी एक पॉलिटिकल ड्रामा है जिसमें मानव कौल और सतीश कौशिक भी नजर आने वाले हैं। इसे डायरेक्ट किया है जॉली एलएलबी बनाने वाले सुभाष कपूर ने। ये फिल्म किसी ओटीटी पर रिलीज ना होकर सिनेमाघरों में दिखाई जा रही है। अभी लिस्ट में तीसरा नाम है अमित साध की वेब सीरीज जीत की जिद का। कहानी कारगिल वॉर की है जिसमें अमित साध ने मेजर दीप सिंह का किरदार निभाया है। इस सीरीज को विशाल मांगलोरकर ने डायरेक्ट किया है। इसे जी फाइव पर देखा जा सकता है। इन तीनों के ही रिव्यूज आपको The Lallantop की वेबसाइट पर मिल जाएंगे। साथ ही वीडियो रिव्यूज आप हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर भी देख सकते हैं। आज के Cinema Show में इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। तब तक के लिए नमस्ते और हैप्पी वीकेंड।